क्यों निकाली जाती है भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा? जानिए इतिहास और मान्यताएं। इस रथ यात्रा को लेकर कई तरह की मान्यताएं हैं। कहा जाता है कि एक दिन भगवान जगन्नाथ की बहन सुभद्रा ने उनसे द्वारका के दर्शन कराने की प्रार्थना की थी। तब भगवान जगन्नाथ ने अपनी बहन की इच्छा पूर्ति के लिए उन्हें रथ में बिठाकर पूरे नगर का भ्रमण करवाया था। इसके बाद से इस रथयात्रा की शुरुआत हुई थी। इस रथ यात्रा के बारे में स्कंद पुराण, नारद पुराण, पद्म पुराण और ब्रह्म पुराण में भी बताया गया है। इसलिए हिंदू धर्म में इसका विशेष महत्व बताया गया है। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार जो भी व्यक्ति इस रथ यात्रा में शामिल होकर इस रथ को खींचता है, उसे सौ यज्ञ करने के बराबर पुण्य प्राप्त होता है। कैसे निकलती है रथ यात्रा? यात्रा की शुरुआत सबसे पहले बलभद्र जी के रथ से होती है। उनका रथ तालध्वज के लिए निकलता है। इसके बाद सुभद्रा के पद्म रथ की यात्रा शुरू होती है। सबसे अंत में भक्त भगवान जगन्नाथ जी के रथ नंदी घोष को बड़े बड़े रस्सों की सहायता से खींचना शुरू करते हैं। रथ यात्रा पूरी कर भगवान जगन्नाथ अपने भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ अपनी मौसी के घर मुख्य मंदिर से ढाई किमी दूर गुंडिचा मंदिर जाएंगे। यहाँ सात दिन रुकने के बाद आठवें दिन फिर मुख्य मंदिर पहुंचेंगे। कुल नौ दिन का उत्सव पूरी शहर में होता है। रोचक तथ्य, यात्रा के तीनों रथ लकड़ी के बने होते हैं, जिन्हें श्रद्धालु खींचकर चलते हैं। भगवान जगन्नाथ के रथ में सोलह पहिए लगे होते हैं एवं भाई बलराम के रथ में चौदह व बहन सुभद्रा के रथ में बारह पहिए लगे होते हैं। भगवान जगन्नाथ का रथ इसके तीन नाम हैं, जैसे गरुड़ ध्वज, कपिध्वज, नंदीघोष आदि। सोलह पहियों वाला ये रथ तेरह मीटर ऊंचा होता है। बलभद्र का रथ, इनके रथ का नाम तालध्वज है। रथ पर महादेव जी का प्रतीक होता है। इसके रक्षक वासुदेव और सारथी मातली हैं। रथ के ध्वज को उनानी कहते हैं। सुभद्रा का रथ, इनके रथ का नाम देवदलना है। रथ पर देवी दुर्गा का प्रतीक मढ़ा जाता है। इसकी रक्षक जय दुर्गा व सारथी अर्जुन है। रथ का ध्वज नदम्बिक कहलाता है। सात सौ बावन चूल्हों पर बनता है खाना भगवान जगन्नाथ के लिए। जगन्नाथ मंदिर में सात सौ बावन चूल्हों पर खाना बनता है। इसे दुनिया की सबसे बड़ी रसोई का दर्जा हासिल है। रथयात्रा के नौ दिन यहाँ के चूल्हे ठंडे हो जाते हैं। गुंडिचा मंदिर में भी सात सौ बावन चूल्हों की ही रसोई है, जो जगन्नाथ की रसोई की ही रिप्लिका मानी जाती है। इस उत्सव के दौरान भगवान के लिए भोग यहीं बनेगा।